गुज्रात दौरे पर हैं प्रदार मंत्री नरेंदर बोधी इस वक्ता एक जनसभा को संबोदोत कर रहे हैं सुनिए आज देश में गणेश उत्सव चारों तरफ उत्सव की धूम है गरों में भी गणपती बिराजित है आज मिलाद उन नभी भी है देश के अलग-अलग हिस्सों में कई त्योहार और पर्वम मनाए जा रहे हैं उत्सव के इस समय में भारत के विकास का उत्सव भी निरंतर जारी है अभी यहां से करीब साड़े आठ हजार करोड रुपिये के प्रोजेक्ट का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है इन में रेल, रोड, मेट्रो ऐसे अनेक प्रोजेक्ट सामील है आज गुजरात के गवरों में एक और सितारा जुड़ा है आज नमो भारत रैपिड रेल भी शुनू हुई है ये भारत की अर्बन कनेक्टिविटी के लिए एक और मिल का पत्थर सिद्ध होने वाली है आज गुजरात के हजारों परिवार अपने नए घर में प्रवेश भी कर रहे हैं आज हजारों परिवारों को उनके पक्के घर की पहली किस्त भी जारी हुई है और इतनी बड़ी तादाद में आप आशिरवाद देने आएं ये मेरा बहुत बड़ा सौभाग्य है साथियों मुझे गुजरात के आप सभी लोगों की अपेक्षा का भी एसास है बार बार मुझे अलग अलग कॉर्णर से मेसेज भी आया करते थे आप चाहते थे कि तीसरी बार शपत लेने के बाद मैं जल्द से जल्द आपके बीच आऊँ और बहुत स्वाभाविक था साथ साल के बार देश की जनता ने एक नया इतिहास रचा है एक सरकार को लगातार तीसरी बार देश की सेवा करने का आउसर दिया है यह भारत के लोकतंतर की बहुत बड़ी घटना है और इसलिए गुजरात के मन में यह विचार आना कि हमारे नरेंद्र भाईट पर तो हमारा हक है उन्होंने तुरंट गुजरात आना चाहिए आपकी भावना सही है लेकिन राष्ट प्रथम का संकल्प दिलाकर आपी लोगोंने मुझे दिल्ली भेजा है मैंने लोगसवा चुनाव के दर्मान आप लोगों को देश वाचियों को एक गारंटी दी थी मैंने कहा था कि तीसरे टम के पहले सो दिन देश के लिए अभुत्पुर्व फैसले लिए जाएंगे बिते सो दिनों में मैंने दिन नहीं देखा रात नहीं देखा सो दिन के एजेंडे को पुरा करने के लिए पूरी ताकत जोंक दी देश हो या विदेश जहां भी जो भी प्रयास करने थे वो किये कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी और आपने देखा होगा पिछले सो दिन में न जाने कैसी कैसी बाते होने लगी इस दोरान मेरा मजाग उड़ाने लगे मोदी का मखोल उड़ाने लगे भाती भाती के तरक वितरक बताते रहे मजा लेते थे और लोग भी हरान थे कि मोदी क्या कर रहा है क्यों चूप है इतनी मजाग हो रही है इतना अपमान हो रहा है लेकिन मेरे गुजरात के भाई औ भेनो ये सरदार पटेल की भूमी से पैदा हुआ बेटा है हर मजाग हर मखोल हर अपमान को सहते हुए एक प्रण लेकर के सो दिन मैंने आपके कल्यान के लिए देश हित के लिए नीती बनाने और निर्णे लेने में जुटा लए और तय किया था जिनको जितना मखोल उड़ाना है उड़ा दो उनको भी तुम मौज आएगी या ले लो ले लो और मैंने तय किया था मैं एक भी जबाब नहीं दूँगा जिस रास्ते पर मुझे देश के कल्यान के मार्क पर चलना है कितने ही प्रकार के हशी मजाग ठीठोरा पन होता रहे मैं अपनी इस रासे भटकोंगा नहीं और आज मुझे खुशी है कि उन सब अप्मानों को पचाते हुए सो दिन के इन दिनों में देश के हर नागरिक हर परिवार हर बर्गे के कल्यान की गैरंटी पक्की हो गई है इन सो दिनों में पन्रा लाग करोड रुपिय से जादा योजनाओं पर काम शुरू हुआ है चुनाओ के दोरान मेंने तीन करोड नए घर बनाने की गैरंटी देश को दी थी इस गैरंटी पर तेजी से काम हो रहा है आज यहां इस कारकम में भी गुजरात के हजारों परिवारों को पक्का घर विला है कल में जारखंड में था वहाँ भी हजारों परिवारों को गर दी गए हैं गाम हो या शहर हम सभी को बहतर जिन्दगी जीने के लिए दवस्ताएं जुटाने में लगे हैं शहरी मिडल क्लास के घरों के लिए आर्थिक मदद देना हो स्रमिकों को सही किराये पर अच्छा घर देने का अभियान हो फैक्टरियों में काम करने वाले के लिए विशेष आवास योजना बनानी हो वर्किंग विमन के लिए देश में नए होस्टेल मनाने हो सरकार इन पर हजारों करोड रुपिये खर्च कर रही है साथियों कुछ दिन पहले ही गरीब और मिडल कास के स्वास्त से जुड़ा बहुत बड़ा फैसला लिया गया है मैंने आप से बादा किया था कि देश में सत्तर वर्ष से उपर के जितने भी भुजुर्ग है सबको पांच लाख रुपिये का मुप्त इलाज मिलेगा ये गारंटी भी पूरी हो गई है अब मिडल कास के बेटे बेटियों को अपने माबाप के इलाज की चिंता नहीं करने पड़ेगी अब आपका ये बेटा इसकी चिंता करेगा साथ्यों इन सो दिनों में नवजवानों की नोकरी उनके रोजगार स्वरोजगार उनके कौशल विकास के लिए बड़े फैसले लिए गए हैं नवजवानों के लिए दो लाग करोड प्ये का विशेश पी एम पैकेज गोशित किया गया है इसका फाइदा चार करोड से अधीक नवजवानों को होगा अब कमपनियों में पहली नोकरी की पहली सेलरी भी अगर कमपनी नए नवजवान को पहली बार रोजगार देती है तो वो पैसे सरकार देने वाली है सरकार ने मुद्रा लोन जिस मुद्रा लोन ने स्वरोजगार के खेत्र में एक नई क्रांती लाई है बहुत सफल अभ्यान रहा है उसकी सफलता को देखते विए पहले दसलाख रुपे तक मिलते थे अब उसे बढ़ा करके बिसलाख रुपे कर दिया गया है साथियों मैंने माता और बहनों को गारंटी दी थी कि देश में तीन करोण लगपती दीदी बनाई जाएगी बीते सालों में एक करोण लगपती दीदी बन चुकी है लेकिन आपको खुशी होगी कि तीसरी स्टम में पहले सो दिन में गुजरात सहीत पुरे देश में ग्यारा लाख नई लगपती दीदी बनी है हाल में ही सरकार ने तिलहन उगाने वाले किसानों के हित में तेलिबिया उनके हित में भी बड़ा फैसला लिया है इसलिए लिया गया है ताकि देश के किसान हमारे तिलहन किसानों को बड़े हुए में MSP से भी जादा कीमत मिले